बेटा राम की कसम आगे वो जलते चीकते मुझे भी दीख रहे और बेटा तुमको ना ही दीख रहे ना ही आवाजे सुनाई दे रही है कुछ तो गलत है यहाँ पर यह बोलकर वो बूड़े आदमी की आँखे भर आई मैं एक हनुमान भक्त हूँ और काली मा हमारे कुल देवी है सौभागय से दोनों का असिरवाद मेरे पर है मैं हर सनिवार रात को 108 हनुमान 40 का पाट करता हूँ और प्रती दिन महाकाली 40 पढ़ता हूँ एक रात की बात है जब मैं करीब एक से डेड़ बजे के बीच में अपना काम खतम करके किसी गाओं से लोट रहा था वहां से हमारा सहर करीब 22 या 24 किलोमेटर है मैं अपनी बुलेट बाइक पर था करीब 15 किलोमेटर चलने के बाद मैंने देखा कि आगे दो गाड़िया जैसा कि पहाड़ों पर होता है बहुत जगा पर तो वैसा ही था अब जगा नव मिलने के कारण मुझे गुस्सा आने लगा मैंने बाइक खड़ी करी और गाड़ी वाले के पास जाकर बोला अबे बहराये क्या सिर्प तुने ही भराये टेक्स हम नहीं दे रहे क्या ऐसा बो महिला डर के मारे रोए जा रही थी तो मुझे सक हुआ कि इस आदमी ने तो कहीं इसको नुकसान नहीं पहुचाया तो मैंने उसको बोला अंदर की लाइट जला तब उसने अंदर की लाइट ओन की मैंने बोला गाड़ी के बाहर की मैन लाइट भी जला पर उसने मना कर दिय फिर मैंने उस महिला को पूछा कि मेडम आप ठीक तो हो कोई परेशानी है क्या या आपके पती है और क्या या आपको कुछ नुकसान पहुंचाना चाह रहे है तो ऐसे ही दो चार सवाल मैंने पूछ डाले तो वो महिला ने रोते-रोते आगे की तरफ इसारा किया मैं समझ गय कि आगे जो गाड़ी है उसके लोग शायद इनको परेशान कर रहे है तो मैं तुरंत आगे वाली गाड़ी के पास किया और जोड से उसकी विंडो को नौक करी और अंदर की लाइट जलाने को बोला उसने नहीं जलाई लाइट तो मैंने पास से ही पत्थर उठाया और बोल लड़कियों में से एक तो मेरी उम्रकी थी और थोड़ी छोटी लग रही थी अब मैं थोड़ा हैरान हुआ कि ये भी फैमिली ही लग रही है और ये भला दूसरी याने पीछे वाली फैमिली को क्यो नुकसान पहुचाना चाहती है तो अब मैंने उसको पूछा क्या ड्रा मैंने बोला अब क्या है दो गाड़िया ही तो खड़ी है यहां पर तू क्यों मुझे आगे इसारा कर रहा है फिर मैं थोड़ा आगे बढ़ा पर कुछ भी नहीं दिखा बस खाली रोड थी अब मेरा गुस्सा सीमा पार कर गया था मैंने चिला कर बोला बाहर निकल वरना मैं पुलीस को पॉन करता हो तो वो आदमी बोला सर आपको आगे कुछ नहीं दिखाई दे रहा वो आदमी जो जिन्दा जल रहे है और इधर उदर भाग रहे है चीकते हुए अब मुझे लगा ये लोग मजाग कर रहे है शायद तो मैंने बोला हाँ दिख रहा है ना और एक न अब तक ये एक आदमी बोल रहा था और अब मैंने बोला नहीं दो आदमी और एक बच्चा है तो वो हाँ तीन लोग ही कहने लग गया अब मैंने बोला मुझे देर हो रही है और तुम्हारा प्रैंक बहुत भयानक था और मैं बहुत डर गया हूँ और लेड भी काफी हो ग कि प्रेंक अच्छा था अब घर को जाओ, साथ मैं इतना चोटा बच्चा है और तुम लोग यहां प्रेंक कर रहे हो, खाली बच्चे का तो ध्यान करो, मैंने इतना ही बोला था कि मेरे फॉन की घंटी बजी, मैंने फॉन देखा तो घर से मां का पॉन था, आ रहा हो बोलकर म वापस बाइक की तरब चला, इतने में मुझे एक आदमी की आवाज आई, सर सुनिये, मैं रुका और मुड़ा तो देखा वो आगे की गाड़ी वाला मुझे आवाज लगा रहा था, मैंने बोला हाँ, अब क्या चार हो गए, वो मुझे बड़ी अजीब तरह से घोरने खतम हो गया क्या, क्या हुआ मैंने फिर पूचा, तो वो आगे वाली गाड़ी में बैठी लड़किया भी रोही रही थी, मैंने बूचा ये बच्चों को क्या हुआ, ये क्यों रोने लग गए, तो वो पीछे बैठी तीन लड़कियों में से एक, जो करीब मेरे उम्रगी वो बोली कि आपको सच में आगे कुछ भी नहीं दिख रहा, वो जलते हुए लोग, तो मैंने बोला होते तो दिखते न, कोई ही नहीं तो क्या दिखेगा, इस पर वो अंदर बैठे बुजूर्ग बोले, बेटा राम की कसम, आगे वो जलते चीकते है, मुझे भी दिख रह और बेटा तुमको नहीं दिख रहे है, नहीं आवाजे सुनाई दे रही है, कुछ तो गलत है यहाँ पर, यह बोलकर वो बूड़े आदमी की आँखे भर आई, अब मुझे लगा कुछ तो गड़बड है, मैंने पुछा कितनी दूरी पर दिख रहे है तुमको वो लोग, भू बोले वो सामने सौ मिटर भी नहीं है, तो मैंने बोला में जा रहा हो, तुम बताना कहां पर है, मैं उस रोड़ पर पैदल ही चलने लगा, थोड़ा आगे गया तो पीछे से वो आदमी और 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 चिलाए, भाया जल जाओगे, मत जाओ, रुको रुको, पर यहाँ कि बोड़ी गर्मी जादा सी लगी, फिर वापसा कर बूचा, क्या और आगे थे, वो बोला आप उनको क्रॉस करके गए, और आपको कुछ भी नहीं हुआ, मैंने बोला सामने खड़ा हूँ, चेक कर लो, फिल लाष्ट में मैंने उसको गाड़ी का दरवाजा खोलने को बोला, और उसको बहार आने को बोला, वो बहार आया मैं तुरंद अंदर गुसा, और गाड़ी स्टार्ट करके करीब वहां से 200 मिटर खड़ी करके बोला, अभी भी कुछ दिख रहा है आगे, वो लड़की बोली नहीं, अब तो बहुत पीछे दिख रहे, उसके बाद मैंने गाड इको भी पहली गाड़ी के पास लगाया, और बोला, अब तो नहीं दिख रहे है ना जलते हुए लोग, वो बोले, दिख तो रहे है, पर अब तो पीछे है, आगे नहीं है, मैंने बोला, ये पकड़ अपनी गाड़ी की चाबी, और जाओ, वो बोले, आप भी हमारे साथ ही चलिये, मैंने कहा नहीं, मैं अपनी प्यारी बुलेट बाइक पर ही जाओंगा, और मैं वापस गया, अपनी बाइक स्टार्ट करी और चल दिया, आगे वो लोग रुके हुए थे, मैंने बिना कुछ बोले, उनके बगल से बाइक निकाली, और चलता रहा, वो भी मेरे पिर में उनको जाने के लिए बोला, और कहा आपसे हर दिन, यदि हो सके तो, साथ या ग्यारा बार हनुमान चालिसा का पार्ट हर दिन कीजिए, फिर आपको कभी इस तरीके का कोई भी भई नहीं सताएगा, वो लोग इतना खुसते हैं, मानो उनको नहीं जिन्दगी मिल ग जाइब जरूर कीजिएगा, जैस या राम